बॉलीवुड अभिनेता shahrukh khan के बेटे aryan khan मामले में ncb के पूर्व अधिकारी sameer wankhede पर रिश्वत मांगने का आरोप है। वहीं इस केस में वानखेड़े का किंग खान के साथ चैट सामने आई है। ये चैट sameer wankhede ने हाईकोर्ट में दायर की गई याचिका के साथ अटैच की है। चैट में ये बताने की कोशिश की है कि आर्यन के साथ कुछ गलत नहीं हुआ है। sameer wankhede ने अपनी याचिका में बताया है कि वरिष्ठ के आदेश के अनुसार उन्होंने केस पर काम किया। वानखेड़े के मुताबिक चैट में shahrukh ने उन्हें मैसेज किया था। मैसेज में किंग खान ने कहा है कि आप मुझे मेरे बारे में जो भी विचार और व्यक्तिगत जानकारी दी है उसके लिए मैं आपको पर्याप्त धन्यवाद नहीं दे सकता। मैं ये सुनिश्चित करूंगा कि वो कोई ऐसा इंसान बने जिस पर आपको और मुझे दोनों को गर्व हो। चैट में shahrukh की तरफ से आगे लिखा गया है, गॉड ब्लेस you, मुझे आपसे पर्सनली मिलना है और आपके गले लगना है। जब भी आपके लिए कंफर्टेबल हो प्लीज़ मुझे बताइए। सच तो ये है कि मैं हमेशा से आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ और वो कई गुना बढ़ गई है। Big respect. इस पर वानखेड़े ने रिप्लाई किया कि बिल्कुल डियर, हम मिलते हैं, पहले ये सब खत्म हो जाए। बता दें कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एन यानी ncb के पूर्व अधिकारी sameer wankhede shahrukh khan के बेटे aryan khan के मामले में रिश्वत लेने के आरोपों से घिरे हुए हैं। उनके खिलाफ सीबीआई की ओर से एफआईआर दर्ज भी की गई है।